तो वहीं मुरादाबाद के शिल्प गुरु दिलशाद हुसैन को पद्मश्री सम्मान के लिए चुना गया है। 77 वर्षीय दिलशाद हुसैन पीतल की बर्तनों पर नक्काशी करने के लिए मशहूर हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उनकी कला की पहले भी सराहना कर चुके हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने अगस्त साल 2022 में जी-7 सम्मेलन में जर्मनी के चांसलर को दिलशाद हुसैन द्वारा बनाया एक कलश भी भेंट किया था। पद्मश्री सम्मान मिलने की सूचना पर प्रसन्नता जाहिर करते हुए दिलशाद हुसैन ने केंद्र सरकार को धन्यवाद दिया है। उन्होंने बताया है कि 10 साल की उम्र में उन्होंने नक्काशी की कला दादा अब्दुल अखलाक हमीद से सीखने शुरू की थी। मुरादाबाद की कला दूर दूर तक पहुंचे, इसके लिए वे अपने घर से नक्काशी की क्लास लगाकर युवाओं और युवतियों को नक्काशी का हुनर सिखा रहे हैं।
ख्वाब में या कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि हम पद्मश्री बनेंगे। मैं शुक्रिया अदा करूंगा सरकार का भी कि सरकार ने मुझे चुना। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं और जो मुझसे जुड़े हुए हैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। मैंने अब तक जो ध्यान दिया है अपनी कला पे, लेडीज़ पे ज़्यादा दिया है। लेडीज़ों को मैंने काम ज़्यादा सिखाया है जिससे कि वो घर में बैठ के हमारी कला और कर सकें। यहाँ तक कि अवार्ड भी दिलवाया है और जो लेडीज़ हैं और जो बाहर छोटे कम जानते थे उनको काम सिखाया, जिससे कि आज वो अपने घरों में बैठ के काम कर रही हैं लेडीज़।